स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में और आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 वितान पाठ्य पुस्तक का अध्याय सिल्वर वेडिंग के बारे में बात करेंगे। इस चैप्टर का सारांश मैं पूरा आप लोगों को बताने वाला हूँ। बहुत ही अच्छा पाठ है, इसके लेखक मनोहर श्याम जोशी हैं और इसकी कहानी को आप जिस प्रकार से सुनेंगे तो आप लोगों को बहुत ही अच्छी ये लगेगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। इस कहानी के अंदर पुराने ज़माने के ख्यालात और नए ज़माने के ख्यालातों के बीच टकराव को बताया गया है। बहुत ही सुंदर तरीके से लेखक मनोहर श्याम जोशी ने इसको अपने पूरे चैप्टर में इसका वर्णन किया है। यदि आप इसका सारांश अच्छे से पढ़ लें तो आप इसके सारे क्वेश्चन आंसर को जो है इजीली आप कर पाएंगे। तो इस पूरी कहानी को जानने के लिए बने रहिए पूरे वीडियो में हमारे साथ अंत तक। और आज हम इस कहानी की शुरुआत कर रहे हैं जो कि आप लोगों के बहुत ही काम आएगी। एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक वितान का ये पाठ है सिल्वर वेडिंग, जो कि शादी की 25वीं सालगिरह को लेकर लेखक मनोज श्याम जोशी के द्वारा बहुत ही अच्छा एक चैप्टर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करना न भूलें। तो सिल्वर वेडिंग पार्ट जो है इस कहानी के मुख्य पात्र यशोधर बाबू हैं, जो कि एक पुराने ख्यालात के व्यक्ति हैं और उनके बच्चे जो कि नए ज़माने के हैं, उनका अपने बच्चों के साथ ख्यालात बिल्कुल भी, उनके ख्यालात अपने बच्चों के साथ बिल्कुल भी नहीं मिलते। यशोधर बाबू जो है एक दिल्ली के गोल मार्केट में रहने वाले हैं और एक सरकारी दफ्तर में सेक्शन ऑफिसर के पद पर वह कार्य करते हैं और उनकी पत्नी भी अब नए ख्यालात के बच्चों के साथ रहते हुए मॉडर्न बन चुकी है, जो कभी पहले पुराने ख्यालातों की हुआ करती थी। अब यशोधर बाबू व पूरे परिवार के बीच जो है मतभेद बढ़ता जा रहा है, क्योंकि यशोधर बाबू के परि यशोधर बाबू के ख्यालात पुराने हैं और उनके तीन बच्चे, जिसमें से तीन बेटे हैं, एक बेटी है। अब वो उनके ख्यालात अपने परिवार वालों के साथ बिल्कुल भी नहीं मिलते, इसलिए उनका मतभेद जो है हमेशा जारी रहता है। अब उनके परिवार वालों की थोड़ी डिटेल देखें तो तीन बेटों में बड़ा बेटा भूषण जो कि पंद्रह सौ रुपये मासिक वेतन पर एक विज्ञापन कंपनी में कार्य करता है। दूसरा बेटा आईएएस यानी प्रशासनिक, भारतीय प्रशासनिक सेवा की तैयारी में लगा हुआ है। तीसरा बेटा जो कि स्कॉलरशिप लेकर अमेरिका जा चुका है और एक बेटी है जो कि डॉक्टरी के लिए अमेरिका जाना चाहती है और वो विवाह के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो ये बात की हमने यशोधर बाबू के परिवार की। अब देखें, एक दिन उनके ऑफिस के अंदर पुरानी घड़ी को लेकर स्टाफ वाले जो है व्यंग करते हैं और इसी बात से उनको पता चल जाता है कि आज 6 फरवरी 1947 का दिन है, जो कि यशोधर बाबू की शादी की 25वीं सालगिरह का आज का दिन होता है। इसलिए उसके स्टाफ के जो भी दफ्तर के सदस्य होते हैं, दूसरे कर्मचारी होते हैं, वो उनसे पार्टी मांगते हैं और यशोधर बाबू उन्हें पार्टी के लिए तीस रुपये देकर चले आते हैं और वो खुद वह चाय पार्टी ज्वाइन नहीं करते। अब चले बात करते हैं यशोधर बाबू के बड़े भाई किशनदा, जो कि उनके मार्गदर्शक आदर्श के रूप में उनको मानते हैं।
अब देखें, वह जब यशोधर बाबू जब दिल्ली आए थे तो उन्होंने किशनदा ने ही उनको शरण दी थी, अपने घर में रसोईया बना के रखा था क्योंकि नौकरी के लिए उनकी उम्र थोड़ी कम थी और बाद में अपने ही ऑफिस में उनको नौकरी दिलवा दी थी। किशनदा उनको जो है, किशनदा को यशोधर बाबू अपना आदर्श मानते थे, यानी आइडियल माना करते थे। फिर देखें, किशनदा का जीवन बहुत साधारण सा था, उन्होंने जीवन भर विवाह नहीं किया था, धार्मिक परोपकारी का काम करते थे, परोपकारी करते थे, सादगी भरा जीवन था, समाज सेवी थे और सभ्यता संस्कृति के वह प्रेमी थे। चलिए इसके बाद देखते हैं, यशोधर बाबू की दिनचर्या निश्चित थी। पहले घर से ऑफिस और शाम को पाँच बजे बिरला मंदिर जाते थे ऑफिस के बाद, और फिर पार्क में प्रवचन सुनते थे, सब्जी मंडी जाते थे बाद में, और वो इस तरह पाँच से लगभग आठ बजे तक घर पहुँच पाते थे। अब यशोधर बाबू पहले जब उनके बच्चे छोटे हुआ करते थे तब वो साइकिल लेकर दफ्तर जाया करते थे, लेकिन बच्चों जब बड़े हुए तो बच्चों का उनका साइकिल ले जाना बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं था, तो बच्चों की वजह से वो साइकिल नहीं ले जा पा नहीं, नहीं ले जाया करते थे और स्कूटर उन्हें पसंद नहीं था और कार यशोधर बाबू खरीद नहीं सकते थे, यानी वह इस कारण से उन्हें जो है पैदल ऑफिस जाना पड़ता था। फिर देखें, किशन दा के क्वार्टर रूम को एक दिन आते समय वह किशन दा के क्वार्टर रूम को देखते हैं जिनके तोड़कर अब तीन मंजिल की इमारत बना दी गई थी। बच्चे चाहते थे कि वह भी बड़ा मकान ले अपने पद को देखते हुए, इसलिए बच्चों का और उनमें यशोधर बाबू के विचारों के बीच हमेशा मतभेद चला करता था। अब किस यशोधर बाबू सोचते थे क्यों ना वह भी जिंदगी भर विवाहित रहते, और किशन दा के रिटायरमेंट के बाद समय याद आता है और किशन दा की मृत्यु भी उसके एक साल बाद हो गई थी। चलिए अब आगे बात करते हैं। यशोधर बाबू का मंदिर जाना, धार्मिक कार्यों से जुड़ा रहना परिवार वालों को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। बड़ा बेटा वेतन उनको नहीं देता था, अपने तरीके से ही सामान लाता था और सामान पे वो हमेशा रोब चलाया करता था। अब जो किशन दा के 25वीं शादी की सालगिरह की पार्टी है वो उनके घर में चल रही होती है और इस बारे में किशन दा को कोई भी जो है नहीं बताता। और वो जैसे ही दफ्तर से घर पहुँचते हैं, उनका बड़ा बेटा भूषण शिकायत करते हुए उन्हें बताता है कि उनकी सिल्वर वेडिंग की पार्टी चल रही है, यानी शादी की 25वीं सालगिरह की पार्टी चल रही थी और दुखी होते हुए भी किसी ने पार्टी के बारे में उन्हें नहीं बताया। बच्चों के कहने पर उन्होंने केक तो काटा, लेकिन केक में अंडा होने का बहाना जो है, केक में अंडे की वजह से उन्होंने नहीं खाया और संध्या करने का यानी पूजा करने का बहाना बना के वह वहाँ से चले गए और जब तक कि पार्टी पूरी तरह से खत्म नहीं हो गई वह पूजा घर में ही बैठे रहे। चलिए फिर देखें, जब पूरे सारे मेहमान चले गए वहाँ से, यानी पार्टी फिनिश हो गई, पार्टी ओवर हो गई, तो बड़े बेटे एक ड्रेसिंग गाउन ला के दिया और अपने पिताजी को उन्होंने यशोधर बाबू को बोला कि पहनकर दूध लेने जाया करे। तो ड्रेसिंग गाउन पहनकर दूध ले जाने की बात पे किशनदा के मन में एक विचार आता है कि काश उनका बड़ा बेटा उन्हें ये कहता कि मैं ड्रेसिंग गाउन न दे के उन्हें ये कहता कि मैं कल से आपकी जगह दूध लेने जाऊंगा, तो यशोधर बाबू को बहुत ही अच्छा लगता। तो काफी इंटरेस्टिंग कहानी है ये सिल्वर वेडिंग, जो कि नए और पुराने आदर्शों को बीच में अंतर्द्वंद को बताती है। और इसके जो कहानी के लेखक हैं मनोहर श्याम जोशी, उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से आधुनिक पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी के बीच में अंतर्द्वंद को बताया है। तो किशनदा जो कि उनके आदर्श थे, उनके तीन बेटे भूषण, दूसरा जो अमेरिका जाना चाहता था, एक आईएएस की तैयारी कर रहा था, दूसरा बेटा जो अमेरिका चला गया था, बेटी अमेरिका जाना चाहती थी, पत्नी भी अब आजकल आधुनिक विचारों की हो गई थी। तो नए जमाने और पुराने विचारों के अंतर्द्वंद को इस पाठ में बहुत ही सुंदरता से बताया गया है। तो ये थी आज की कहानी सिल्वर वेडिंग का सारांश आप लोगों के लिए, जो कि कक्षा बारह एनसीईआरटी का कोर्स है। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और यदि आप लोग मुझे कमेंट करते हैं इस तरह के और चैप्टर बनाने के लिए तो मैं आगे ज़रूर इसके बारे में और जो है वीडियोस आप लोगों के लिए लाने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching Teaching Tricks tutorial.